आप देख रहे हैं पट्ना निव 24 लाइब आज खास जो बानली की नगर विधान सभा में सिरी राव साहिब पटेल जो राजकिय रेलवे मंत्री हैं उनका धनहा पंचाइद में बैठक था जिसमें खास शतीश चंद्र दूबे ने कुछ पुराने दिनों के जो लालू परसाद यादो रेल मंत्री थे जब उन्होंने सिले नियास करवाया था और खास करके एक लंबा प्रजेक्ट बनाया था जो चारो परखंड के लिए था व उन्होंने मंत्री जी से अउगत कराया और सीधे बताया कि ये चारो परखंड के लोग हैं जो 2007 से अभी तब जो वादे किये थे जो रेल मंत्री थे उस टाइम पे जो बिधा बाली की नगर बिधान सवा के बिधायक राजे सिंग जी थे उस टाइम पे लालू यादो जी भ चारो परखंड के लिए शुरू किया था कहीं ना कहीं आज भी अधूरा है चारो परखंड को रेलवे से बंचित कहा उसके बारे में आपका क्या कहना देखिए हम लोग क्रियास कर रहे हैं कि रेलवे वाला चार जो ब्लॉग छूटे हुए हैं जिसका लालू जी ने सिल्य जान नास करके क्यों छोड़ दिया था कुछ किया नहीं था साथ से चौदे तक तो कुछ हुआ इन नहीं था चौदे में जब हम लोग सांसत बने तो सदन से लेके और मंत्राले तक दौर धूप किये तो धन भी मिला और कुछ काम भी हुआ लेकिन भूमी अधिगरहन का बि बिहार यात्रा जो पच्मीन चंपारान जीले के एक छोटे से गाउं से सुरुवात हो रहा है उस पे भी हमारे छतीश चंदर दूबे राजसवा सांसत ने टिपड़ी की और कहा कि जो छपरा में दारूपी के मजदूर लोग मरे हैं उसको तो माउजा दिये नहीं बिहार में क्या करेंगे खास करके उन्होंने यह भी मेंसन किया कि पहले जंगल राज था अब आपीसर राज है पहले लोग जो चोर थे बदमाज थे गुंडे थे और रात में लूटते थे अब आपीसर जो है कलम चला के दिन दहाडे लूटते हैं मैं बताया ना कि बिहार में जो पतादीकारियों का राज चल रहा है कहीं ने कहीं इनों के उपेच्छा का सिकार हुआ है हम दो निरंतर इसका प्रयास कर रहे हैं और आज मंतरी इसे बात भी करवाएंगे हम गोरकपुर जीम को डियार्म बनारस को क्योंकि इसब इलाके गो जंगल राज होता था आप आज की राज में अपसर राज हो गया है पहले लोग रात में लूटे जाते थे आज दीन में लूटे जा रहा है पहले जंगल पाठीयां लूटती थी आज अपसर पाठीयां लूटती है तोटे से गाउं से कर रहे हैं और उन्होंने जल जीवन ह समाच में सुरुवात बगहां से ही किया था स्याद आपको याद है या नहीं है और जो भी उनको यात्रा करना होता है जाए विकास यात्रा हो या धन्यवाद यात्रा हो तो यह चंपारण से करते हैं लेकिन अब पहले अपने गिरवान के अंदर जाग के देखें कि जो सुधार करने की जरूरत है पहले अपने अंदर सुधार लाने की जरूरत है अपने अहम को समाच करने की जरूरत है तब जाके समाच सुधार करने का प्रयाज करें एक ख़बर दे रहे थे मधुमनी परखंट से मैं सर्फुदिन अंसारी पटना निउट 24 लाइफ के लिए जाहिन